हेलो फ्रेंड्स, मेरा यानी Maulikchoksi का ShreejiConstruction की ओर से प्रेम भरा नमस्कार। आज आप लोगों का इतना रिस्पांस के बाद और लेमैन लोग भी जो मुझे फ़ोन करके या मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके जो भी बता रहे हैं, उस हिसाब से मैंने आपका सुझाव को एक्सेप्ट करते हुए ये एक नए तरीके से लीक प्रूफ और हेल्दी इंडिया मिशन जो L I L P and H I M, L P and H I M leak proof and healthy India mission में हम हर शनिवार को, सैटरडे को पाँच एपिसोड की एक नई सीरीज़ लेके आ रहे हैं। तो मेरे प्यारे दोस्तों, मेरे साथ बने रहिएगा। ये सीरीज़ में हम एपिसोड वन में जानेंगे आज के समय में Waterproofing क्यों ज़रूरी है, why waterproofing is necessary in today's scenario. Episode two में हम लोग जानेंगे कि बेसिक Waterproofing और क्वालिटी Waterproofing क्या है और Waterproofing कहाँ करवाना चाहिए। एपिसोड थ्री माने शनिवार को हम जानेंगे कि Waterproofing करवाने से पहले या करवाते समय कौन से पॉइंट को ध्यान में रखना चाहिए। उसमें ये थोड़ा डिटेल वाला सब्जेक्ट है, इसलिए वो टॉपिक को हम पॉइंट एक से लेके सात उस दिन में जानेंगे। और सेम एपिसोड फोर शनिवार को आने वाला है, उसमें आठ से लेके तेरह पॉइंट Waterproofing करवाने से पहले या करवाते समय क्या ध्यान रखना चाहिए वो जानेंगे। और ये पूरे सीरीज़ एपिसोड फाइव जो लास्ट है उसमें हम शनिवार Waterproofing ये इन्वेस्टमेंट है या आपका एक्सपेंस है, Waterproofing is an investment और एक्सपेंस, ये पूरा बेसिक जो इस फील्ड से जुड़े हुए पूरे इंडिया या वर्ल्ड के जो भी लोग हैं उनको समझाना चाहूँगा और मैं उनसे ये मेरा जो एक्सपीरियंस है वो शेयर करना चाहूँगा ये पूरी सीरीज़ में। और लेमैन जो लोग जो Waterproofing करवाना चाहते हैं या अपना कोई भी लीकेज है तो उसका सॉल्यूशन लेना चाहते हैं और Waterproofing क्यों अभी के संजोग के हिसाब से अनिवार्य है, वो सब पूरा कॉमन प्लेटफॉर्म पे बढ़िया सा जानेंगे। सो, हम आज एपिसोड वन माने आज के समय में Waterproofing क्यों ज़रूरी है, why waterproofing is necessary in today's scenario, उसको डिटेल में जानेंगे। तो मेरे साथ बने रहिएगा, कहीं मत जाइएगा। Waterproofing क्या है? Waterproofing एक ऐसी प्रक्रिया या कोटिंग सिस्टम है कि जिससे स्ट्रक्चर या मदर सरफेस में पानी न जाए। पहले के समय में Waterproofing करने की आवश्यकता नहीं थी या कम थी, ऐसा क्यों? उसका आंसर ये है कि पहले के समय में यानी कि करीबन पंद्रह बीस साल पहले Waterproofing करने की आवश्यकता कम थी या नहीं थी, उसके बहुत सारे रीजंस है। उसमें से रीज़न नंबर वन, उस समय रेसिडेंशियल या कॉमर्शियल या कॉम्प्लेक्स जो भी बनते थे उसकी बाहरी दीवार 9 इंच के चंतर की या थिकनेस की होती थी और ओपन वायरिंग होने के कारण दीवार के प्लास्टर में क्रैक बहुत कम होती थी, जिससे अंदर की दीवारों पे भेज रेयरली या बहुत मुश्किल से दिखाई देता था। रीज़न नंबर दो, पहले के समय में इंटरनल या एक्सटर्नल वॉल को डैम्प प्रूफ कोर्स माने डीपीसी किया जाता था, जिसकी वजह से राइजिंग डैम्पनेस या कैपिलरी एक्शन बहुत कम होता था। और reason number three, in earlier time RCC seal band और लिंटल बैंड भरने के कारण और दीवार में एक्सपांशन और कॉन्ट्रैक्शन की वजह से होने वाली क्रैक कम हो जाती थी और इसीलिए बारिश का पानी दीवार के अंदर प्रवेश नहीं करता था। रीज़न नंबर फोर, पंद्रह बीस साल पहले वातावरण में अभी के जैसे फेरफार नहीं होते थे। पॉइंट नंबर पाँच, लेबर की अछत नहीं थी और उनकी कार्यदक्षता अभी के मुकाबले बहुत अच्छी थी। काम की स्पीड भी ज़रूरत जितनी ही थी और उस वक्त जैसे अभी जो हड़बड़ी में काम होता था, हो रहा है, ऐसा उस टाइम पे हड़बड़ी में काम नहीं होता था। लास्ट पॉइंट नंबर सिक्स, पुराने समय में Waterproofing मटेरियल की अवेयरनेस कम थी और इसीलिए Waterproofing का ज्ञान और मटेरियल आसानी से नहीं मिलता था। आज के समय में Waterproofing क्यों ज़रूरी है? आज के समय में Waterproofing क्यों करवाना चाहिए? क्योंकि Waterproofing जो भी आज के समय में कर, करवाना चाहिए उसका पॉइंट नंबर वन, आज के नए बांधकाम के नियमों और मोंघवारी के अनुसार बिल्डिंग की अधिकांश बाहरी दीवारें साढ़े चार इंच की थिकनेस की ही होती है। कंसील्ड वायरिंग होने से और आर्किटेक्ट के जो बाहरी एलिवेशन के जो व्यू होते हैं उसमें बाहर की वॉल में एलिवेशन या ग्रूव वो देते हैं, जिसकी वजह से बाहर से क्रैक में से दीवार के अंदर की तरफ भेज आने के चांसेस बहुत बढ़ जाता है। पॉइंट नंबर दो, आज की अधिकांश इमारतें में बाहरी दीवार और भीतरी दीवार तीन इंच से लेके साढ़े चार इंच तक की भी होती है और कुछ स्थानों पर दीवारों को सीमेंट ब्लॉक माने ACC block, autoclave aerated concrete block से बनाया जाता है, जो पोरस होने के कारण वहाँ और डीपीसी नहीं होने के कारण राइजिंग डैम्पनेस या कैपिलरी एक्शन दीवारों में दिखता है। माने कि जहाँ कोई प्लम्बिंग की लाइन ना हो वहाँ भी भेज या सीपेज या डैम्पनेस दिखाई देता है। पॉइंट नंबर थ्री, आज की इमारत में अधिकांश हिस्से में थोड़ा आरसीसी सील बैंड और आरसीसी लिंटल बैंड नहीं भरने की वजह से दीवार में जब भी एक्सपांशन कॉन्ट्रैक्शन होता है तो वहाँ क्रैक हो जाती है और इसीलिए बारिश का पानी दीवार के अंदर प्रवेशता है और माने बाहर की एक्सटर्नल वॉल से अंदर की इंटरनल वॉल में बारिश के समय या प्लम्बिंग की कोई लीकेज की वजह से पानी अंदर आता है।
Waterproofing क्यों ज़रूरी है, उसका point number four, globing global warming के कारण वातावरण में फेरफार होते हैं। दिन के समय में के दौरान गर्मी बहुत बढ़ जाती है और यह दीवार में क्रैक पैदा करती है और बाद में माने नावाडेज वो वाटर लीकेज की समस्या में कन्वर्ट हो जाती है। पॉइंट नंबर फाइव, वर्तमान में लेबर की कमी है और उसकी वजह से या उसकी वर्कमैनशिप में खामी आती है, वर्किंग एक्यूरेसी में खामी होती है, इसलिए अल्टीमेटली वर्कमैनशिप सही नहीं होने के कारण लीकेज होता है, Waterproofing ज़रूरी होता है। पॉइंट नंबर सिक्स, वर्तमान समय में हर किसी को काम पूरा करने की गति बढ़ानी पड़ती है, क्योंकि बिल्डर काम पूरा करने के लिए एक टारगेट बनाता है और उसकी वजह से मानी स्पीड से काम की क्वालिटी कहीं ना कहीं अफेक्ट होती है, जिसके परिणाम स्वरूप वाटर लीकेज शुरू हो जाते हैं। पॉइंट नंबर सात, जो लोग या तो अपना घर या ऑफिस खरीदते हैं या खरीद रहे हैं, वे बहुत पैसा खर्च कर रहे हैं और कुछ समय के लिए पूरी ज़िंदगी की बचत भी उसमें लगा देते हैं और बहुत सारा खर्चा करने के बाद भी इंटीरियर में, माने इंटीरियर सजावट में, इंटरनल साइड पे भी बहुत इन्वेस्टमेंट उनका होता है। इस परिस्थिति में अगर बाद में क्रैक होता है या क्रैक होने से वर्कमैनशिप में या खामी होने से क्रैक होती है तो वाटर लीकेज की समस्या आती है। सो किसी भी घर या ऑफिस या कोई भी इंफ्रास्ट्रक्चर आप बना रहे हैं तो उसमें WaterProofingExpert की निगरानी में ही वो टास्क को पूरा कीजिए, जिससे हम कोई भी घर या ऑफिस या इंफ्रास्ट्रक्चर में प्रॉपर Waterproofing या प्रॉपर सिस्टम करने से उसकी सर्विस लाइफ बढ़ा कर बढ़ा सकते हैं, बरकरार रख सकते हैं, जिससे हमें हमारा जो भी इन्वेस्टमेंट है उसके साथ हमारी जो भी मेंटल पीस और सुकून जुड़ा हुआ है वो सब बरकरार रख सके। तो वंस अगेन thank you, आपका शुक्रिया मेरे साथ बने रहने के लिए। आज हम लोगों ने साथ में जाना कि लीक प्रूफ और हेल्दी इंडिया मिशन की पांच वीडियो की जो एपिसोड की सीरीज़ है उसमें Waterproofing क्यों ज़रूरी है, why waterproofing is necessary in today's scenario, और नेक्स्ट सैटरडे माने कि बेसिक Waterproofing और क्वालिटी Waterproofing क्या है और Waterproofing कहाँ करना चाहिए। तो मेरे साथ बने रहिए, मेरी यूट्यूब चैनल ShreejiConstruction को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और ये इंडस्ट्री या ये फील्ड से जुड़े हुए सभी लोगों को जहाँ तक पहुँचा सकते हो उतना अवेयरनेस पहुँचाइए। और लेमैन भी जो मेरे साथ जुड़े हुए हैं, जिनको उनका Waterproofing अभी कर रहे हैं या करवाना है फ्यूचर में, तो वो भी इसमें जहाँ तक लीक प्रूफ और हेल्दी इंडिया मिशन की अवेयरनेस के लिए एक अपना योगदान देते रहिए। तब तक के लिए खुश रहे, मस्त रहे, स्वस्थ रहे, पर अस्त व्यस्त न रहे। जय हिंद।